Hi friends, welcome to Rahul Sharma vlog. मैं हूं आपका बिजनेस दोस्त rahul sharma. दोस्तों आज फिर से एक बहुत ही बेहतरीन बिजनेस आइडिया के साथ और एक बहुत ही बेहतरीन मेकिंग वीडियो के साथ आया हूं। आज की वीडियो में एक छोटा सा बिजनेस आपको दिखाऊंगा जो मात्र दस हजार रुपए के से आप स्टार्ट कर सकते हैं। आप इसको कहीं भी शुरू करेंगे आपको अच्छा कस्टमर बेस देखने को मिलेगा। और मैं आपको एडवाइस करूंगा कि सिर्फ दस हजार रुपए लगाकर आप छोटे से इस बिजनेस को स्टार्ट करो और जब आप अच्छे पैसे कमा लो तो इस बिजनेस को आप एक छोटा सा काउंटर लगा के मॉल में भी शुरू कर सकते हो। या आप छोटा सा सेटअप देख रहे हो ना, बस इतना सेटअप की जरूरत है और आप आराम के साथ में इस बिजनेस की शुरुआत कर सकते हो। एक चीज क्लियरली आपको बता दूं कि आज की वीडियो में जो चीज मैं बनाकर दिखाने वाला हूं वो बिजनेस पर्पस के लिए बनाकर दिखाऊंगा कि बिजनेस के लिए आपको कैसे बनाना है और वो बनाने में कितने का पड़ रहा है, कितने पर कित, कितने का बेचने पर कितना प्रॉफिट होगा, हम ये सारी बातें करने वाले हैं। और पूरे बिजनेस को शुरू करने में किन किन चीजों की जरूरत पड़ने वाली है और साथ ही में इस बिजनेस को शुरू करने में कौन से लाइसेंस की रिक्वायरमेंट आपको पड़ने वाली है, ये सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा। और मेकिंग के टाइम पे मैं आपको जो ट्विस्ट होता है ना हर बिजनेस में, हर किसी फूड वीडियो में या फूड मेकिंग में, वो सब यहां पर मैं छोटी-छोटी बातें आपको बताऊंगा। और इस वीडियो में बड़ी-बड़ी बातें और बड़े-बड़े बिजनेस की बात नहीं होने वाली है। सो अगर आप कोई ऐसे इंसान हैं जो तंग आ चुके हैं, पैसा कम होने की वजह से परेशान हो चुके हैं और आप चाहते हैं कि कोई भी ऐसा बिजनेस मिल जाए जो बहुत कम पैसे से शुरू कर सकूं, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। और अगर आपके पास बहुत ज्यादा पैसे हैं और आप किसी बड़े-बड़े बिजनेस की तलाश में, किसी बड़ी सी franchise की तलाश में, तो शायद ये वीडियो आपके काम का नहीं है। बट फिर भी अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखते हैं तो डेफिनेटली ये वीडियो आपको बहुत कुछ सिखाकर जाएगा अगर आप कोई food business करना चाहते हैं या food business के बारे में सोच रहे हैं। तो फटाफट चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो दोस्तों मेरे बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइबर्स हैं जो देखकर समझ गए होंगे कि आज मैं कौन सा फूड आइटम बनाकर दिखाने वाला हूं और किस बिजनेस के बारे में हम बात करने वाले हैं। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था कि हाईवे के ऊपर टोल प्लाजा के पास में ट्रक एंड बसेस का जो लेबाय होता है वहां पर आप कौन से बिजनेस शुरू कर सकते हैं। उनमें था एक sweet corn के बिजनेस का जो बिजनेस आइडिया मैंने दिया था। उस पर बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि भैया sweet corn कैसे बनेंगे, आसान तरीका क्या है, बनाकर कितने का पड़ेगा, कितने का बेचने पर कितना प्रॉफिट होगा, ये सब हमें डिटेल में बताइए, बनाकर दिखाइए। सो आप लोग कोई चीज़ की रिक्वेस्ट करें और वो काम मैं ना करूँ, ये हो नहीं सकता। सो इसी के लिए मैंने ये अमेजॉन से ऑर्डर करा है, आपको मैं स्क्रीन पर दिखा भी दूंगा अमेजॉन का ऑर्डर मेरा। ये पड़ा है मात्र फोर नाइन्टी नाइन का, यानी कि पाँच सौ रुपये का। सो फिलहाल मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ये छोटा है, ये सिर्फ मैंने मंगाया था आप लोगों को बनाकर दिखाने के लिए। आप इस तरीके का कमर्शियल sweet corn स्टीमर ले सकते हैं, जो कि मैं आगे आपको प्राइस भी बताऊंगा। ये बेटर है आपके लिए। और मैंने जैसे कि कहा है दस हज़ार के अंदर भी आप शुरू कर सकते हो, तो इस तरीके का आप जो बड़ा कमर्शियल स्टीमर है कॉर्न के लिए वो लेने के बाद भी आप कर सकते हैं, क्योंकि इसका प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं है।
साढ़े सात हज़ार रुपये से स्टार्ट हो जाता है, ये आपको साढ़े पाँच हज़ार में मिल जाएगा, इससे थोड़ी सी छोटी कैपेसिटी वाला। तो साढ़े पाँच हज़ार से आपका स्टार्ट होता है, जितना आपको चाहिए आप उतना ले सकते हैं। बट ये सिर्फ बिजली से चलता है। सो अगर आपका बिजनेस कहीं ऐसी जगह पर है जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी आपको मिल सकती है, पॉसिबिलिटी है, तो आप ये ले सकते हैं। बट इनिशियली जो मैंने आपको छोटा सा स्टीमर जो अमेजोन से ऑर्डर किया है उसके साथ भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, उससे थोड़े बड़े साइज में भी आते हैं। और sweet corn ही अगर बड़ी बड़ी अच्छी लोकेशंस पे मॉल वगैरह में बेचे जाते हैं तो हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ के सेल होते हैं, हंड्रेड, वन ट्वेंटी। और ये जो सामने बन रहा है ये टू हंड्रेड रुपीज़ का कप है, आप देख लो। तो जितनी बड़ी सिटीज़ में, जितनी बड़ी एरिया, जितनी बड़ी सिटीज़ और जितने हाई प्रोफाइल कस्टमर्स को टारगेट करोगे उतना कॉस्टली आप भी बेच पाओगे। इसके अलावा आप बड़ा लीजिएगा क्योंकि ये थोड़ा सा छोटा पड़ेगा, बट आइडियली मैं आपको सच बता रहा हूँ, इनिशियल स्टेज में स्टार्टिंग के लिए ये भी सफिशिएंट है, ठीक है। इसको करता हूं मैं साइड में, एक एक चीजें आपको दिखाता हूं। अब स्टीमर है तो इसमें पानी की जरूरत पड़ेगी तो मैं पानी डालूंगा। इसके अलावा ये छोटा सा बर्नर है जो कि मैं अपनी पुरानी वीडियोस में आपको दिखा चुका हूं, सिर्फ इतना सा है मेरे हाथ में देख लो। ये बर्नर मैंने अपनी काफी फूड मेकिंग वीडियोज में यूज किया है, आपको दिखाया है। इसके अंदर ये परफ्यूम के जैसा कैन होता है जिससे ये फ्लेम इसको मिलता है और ये जलता है। अब इसको मैं सिंपली आपको दिखाऊं तो बस इसको यहाँ से ऐसे नीचे करके मैं ऐसे करूंगा तो ये आप मेरे देख सकते हैं हाथ में जल रहा है ये, है ना। तो जिन लोगों को चाहिए तो आप ये छोटा भी ऑर्डर कर सकते हैं। ये पच्चीस सौ रुपये का मिला था। मैं आपको एक्चुअल प्राइसेस बता रहा हूं ताकि आपको आइडिया भी मिलता जाए। कैलकुलेशन पार्ट में हम सारी चीजें कवर करने वाले हैं। सो ये आप देखो मेरे हाथ में जल रहा है बड़े आराम से, ठीक है। अब मैं इसको करता हूं बंद और इसको करता हूं साइड में। इसके लिए आपको और कोई सिलेंडर और कोई पाइप कुछ नहीं चाहिए होता, कोई रेगुलेटर नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ इतना है, है ना। तो ये एक कॉम्पैक्ट प्रोसेस है, बट ये थोड़ा सा कॉस्टली पड़ सकता है आपको। तो आप छोटा सिलेंडर ले सकते हैं और छोटा सा जो नॉर्मल बर्नर आता है ना वो सात सौ आठ सौ में आपको मिल जाएगा, साढ़े तीन सौ रुपये से वो शुरू हो जाता है स्टील वाला, वो भी आप ले सकते हैं, आपके ऊपर है। एक ये छोटी सी वेट मशीन है जो कि मैं वेट करके आपको सारी चीज़ें दिखाऊंगा। कुछ नैपकिन मैंने रखे हैं ताकि काम में आए। अब ये है हमारा बेस प्रोडक्ट जो कि है sweet corn यानी कि फ्रोजन कॉर्न। अब ये मैंने कितने का लिया, कहां से लिया, वो मैं आपको बताऊंगा। एक चीज मैं आपको बता दूं, किसी भी food business का जो मेन इंग्रेडिएंट होता है ना, जो बेस प्रोडक्ट होता है ना, वो आपको बहुत मेहनत और रिसर्च करके खरीदना है। अगर वो आपने सस्ता खरीद लिया तो आपका फिनिश प्रोडक्ट यानी कि बनने के बाद जो फाइनल प्रोडक्ट तैयार होगा वो सस्ता तैयार होगा। अब ये इसमें आप आलू, टमाटर, धनिया, प्याज, इसमें बहुत बड़ी बात, बहुत ज़्यादा पैसे नहीं बचते और बहुत ज़्यादा कंजप्शन भी नहीं होता मेकिंग में। इसके अलावा मैंने यहाँ पर ली है गोल्डन क्राउन का लेमन जूस, ये भी मेरे को पड़ा है फिफ्टी थ्री रुपीज़ का। ये है इसका बिल जो कि मैं पास से स्क्रीन में लगा दूंगा, वो आप देख सकते हैं। अब ये मैं बिल क्यों दिखा रहा हूँ, ये सिर्फ इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको ना आइडिया मिल सके। अब ये कुछ शॉप्स पे मेरे को नहीं मिला, सात आठ दुकानें मैंने घूमी होंगी तब ये मिला। ये एक ऐसा है जिसका ना फ्लेवर एक्चुअल में लेमन जैसा ही आता है और ये sweet corn वाले यूज करते हैं। अगर आपने कभी भी कहीं भी किसी भी cart में sweet corn खाया होगा तो आपको ये बॉटल जरूर देखने को मिली होगी। मैं प्रेफर करूंगा कि आप ये यूज करो अगर सीजनल सीजन नहीं है लेमन्स का, और अगर आप नेचुरल प्रोडक्ट में डील करते हो तो आप नींबू भी यूज़ कर सकते हो, उससे बेहतर कुछ नहीं है। बट इसके और लेमन के प्राइस में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं आता, बहुत ऐसा नहीं है कि ये केमिकल बेस्ड एसेंस है, अच्छा लगता है। और ये कोई प्रमोशन नहीं कर रहा है इसका, आपको अगर इसके अलावा कुछ मिलता है आप यूज़ कर लो, बट ये मैंने यूज़ किया हुआ है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। बट हाँ, मैंने ऐसे बिजनेस के लिए कभी भी यूज़ नहीं किया है। आज मैं आपको एक्चुअल में सामने बनाकर दिखाऊंगा। एक और चीज़ क्लियर कर देता हूँ, इससे पहले मैंने ऐसे sweet corn कभी नहीं बनाए। नॉर्मल तरीके पे घर पे जैसे सब बनाते हैं वैसे मैंने बनाए, बट आज मैं आपके सामने फर्स्ट टाइम कैलकुलेशन के साथ बनाऊंगा, क्योंकि मैंने रिसर्च करके मेहनत करी है इसके लिए। इसके अलावा यहां पर है रॉक सॉल्ट, वाइट सॉल्ट। इसके अलावा ये पुरानी वीडियो में जब मैंने आपको पोटैटो टॉर्नेडो बनाकर दिखाया था उस टाइम की ये रखी हुई है मेरे पास कश्मीरी लाल मिर्च और ब्लैक पेपर पाउडर। तो काली मिर्च का पाउडर और रेड चिली पाउडर, इसके अलावा नमक और लेमन जूस। इसके अलावा इसको बनाने में और कुछ भी नहीं चाहिए। अब यहां पर सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, बहुत लोग बोलते हैं कि भैया शुरू कर रहे हैं तो हम क्या करें कि बहुत काम हमारा आसान हो जाए। आपको करना सिर्फ इतना है, एक बार पास आके दिखाना। देखो ये तो मैंने कटोरी में डाला है, आपको ऐसे कटोरी में नहीं डालना है। इसमें मैंने धनिया धनिया काट के डाला हुआ है और मिर्ची काट के डाली हुई है। इसके अलावा आपको टमाटर चाहिए और प्याज चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। अब ये सब आप काट के पहले ही रख लो, बहुत ज़्यादा नहीं। आपने देख लिया कि हाँ यार एक घंटे में मेरे पास 25 कस्टमर आने वाले हैं, तो आप 15 से 18 कस्टमर का काट के रख सकते हो, एक घंटे में नहीं खराब हो जाएगा। और जैसे ही कस्टमर आया ऑर्डर दिया आपने, बस स्टीमर से निकालना है और बनाकर सीधा दे देना है। वो मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले कुछ जो चीज़ें बहुत बारीक होती हैं, समझने वाली होती हैं, वो बता देता हूँ। जब भी food business करते हैं हमारा क्या होता है कि हमें हर चीज़ महंगी लेनी होती है। अब ये ग्लेयर का चाकू है, आप यहाँ पे ब्रांडिंग देखेंगे, अमेजॉन पे भी आपको दिख जाएगा, ये ग्लेयर का स्टेनलेस स्टील का चाकू है और ये थोड़ा कॉस्टली आता है। लेकिन मैं आपको एक्चुअल में बता रहा हूँ, जितने भी फूड का काम करते हैं उनकी चॉपिंग देखना वो देसी चाकू से करते हैं, क्योंकि इसकी बराबरी ये नहीं कर पाते। ये लोहे का है बट फिर भी ये बेहतर चलता है और मेरे हाथ पे सेट रहता है। मेरे को इससे चॉपिंग करने में मजा आता है बजाय इसके। सो हर महंगी चीज़ सोना नहीं होती, मैं आपको हमेशा बताता हूँ। तो जो भी चीज़ कम दाम में भी आपको सुटेबल है ना, उसको सस्ते में लो। तो ये इतना महंगा चाकू अगर आपको लगता है कि हाँ आपके हाथ में सेट है, आप इसकी धार प्रॉपर रख सकते हो, तो आप इसको ले सकते हो, ठीक है। इसके अलावा मैंने कुछ कप लिए हैं जिनमें मैं आपको ये दिखाने वाला हूँ। एक छोटा सा ऐसा कंटेनर मैंने लिया है ताकि इसमें मैं कॉर्न को जब निकालूंगा तो इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करने के बाद मिक्स करके मैं उसमें डालूंगा ग्लासेस में। इसके अलावा मैंने ये पेरी पेरी मसाला लिया है, वो क्यों लिया है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अब सबसे पहले मैंने जो इंपॉर्टेंट काम है वो आपको बताता हूँ, थोड़ा सा पास आ जाओ। देखो चॉपिंग जो है ना वो बहुत ज़रूरी होती है, तो आपको सिंपली बताता हूँ चॉपिंग करने का तरीका क्या होता है। अब जैसे ये प्याज है, इसको मैंने बीच से काट लिया। अब आपकी चॉइस है, आप कैसे भी काट सकते हो। मेरा जो स्टाइल है मैं ऐसे ही काटता हूँ। इसको कट करने के बाद मैं यहाँ पर रखूँगा सिंपली। अब हाथ हमेशा ऐसे होना चाहिए, ये नाखून आपका इधर होना चाहिए आगे, और ये आपको इस तरीके से रखना है।
इस तरीके से ये आपकी चॉपिंग जानी चाहिए। बहुत सारे लोग इसमें बीच में कट मारते हैं, आपका हाथ नहीं कटना चाहिए, बस इस चीज़ का ध्यान रखना। अमेजॉन पे आपको कुछ गैजेट्स मिल जाएंगे जो आप इस फिंगर पे पहन सकते हैं ताकि आपका हाथ ना कटे। तो उसके बाद आपको बस स्लाइडली इसको सिंपली यूं चाहना है और ये बहुत ज़्यादा फाइन चॉपिंग होती जाएगी। आप ये देख लो, बहुत ज़्यादा फाइन चॉपिंग हो रही है, ठीक है ना। इसके अलावा और एक, एक दो कट हम मारेंगे यहाँ पर सीधे सीधे। ये कट मारने के बाद इसको हम करेंगे बेंड और ये आप देख लो ये फाइन चॉपिंग हो चुकी है। फिर भी आपको लगता है तो आप थोड़ी सी रफ चॉपिंग इसमें कर सकते हो इस तरीके से। बहुत बारीक अगर आप करना चाहते हो तो ये सिंपली ये रफ चॉपिंग आपने इसमें कर दी। अब मैं सिर्फ हाफ प्याज ही यूज़ कर रहा हूँ, आधे को मैं रख देता हूँ। अब यहाँ पर मैं लूँगा कटोरी और इस कटोरी में ये जो मैंने फाइनली चॉप अनियन है ये मैं डाल दूंगा। हालांकि मैं ये काट के रख सकता था, मेरे लिए बहुत सिंपल हो जाता और भी काम, लेकिन ऐसा नहीं है ये वीडियो लंबी हो जाएगी तो मैं सब कुछ आसान करके दिखा दूँ, नहीं, ये सिंपली मैंने अनियन काट के रख दिया। अब इस कटोरी में मैं टोमेटो काट के रखूँगा। तो टोमेटो काटने के लिए इसको यहाँ से स्लाइस करूँगा मैं, बीच से स्लाइस करूँगा मैं, और इसको करूँगा साइड में, फाइन चॉप करूँगा इस तरीके से। और इसको मैं कर देता हूँ साइड में क्योंकि मुझे इतनी की ज़रूरत है नहीं, और बहुत आराम के साथ में यहाँ पर फाइन चॉप जाएगा ये। तो इस चाकू की धार बहुत अच्छी है भाई साहब, इसलिए ये दो सेकंड में सब कुछ बारीकली काट देता है। यहाँ पे आप देख सकते हो। तो गलती मत करना कि चाकू के शिकार आप बन जाओ, इसलिए बड़े आराम से चॉप करो, कोई भी गलती ऐसी मत करो जिससे आपको नुकसान हो। बस अब इसको टमाटर को भी मैं इसमें डाल देता हूँ, बाकी मैंने काट के रखा हुआ है। अब ये आप जब आपका फ्री टाइम हो आप ये प्री प्रिपरेशन कर लो, काट के रख लो, ताकि आपको बाद में बिल्कुल भी दिक्कत ना आए। कस्टमर आए आपको बस उठाना है और बनाना है। अब मैं इसको करता हूँ साइड में। अब ये कटोरी और ये सब हटा देता हूँ मैं, इनका काम हो गया। मैं जगह बना दूं ताकि आपको आसानी से समझा पाऊँ, जो चीज़ें होती जा रही हैं उनको मैं हटाते जा रहा हूँ। अब बाकी काम करें, इससे पहले ना स्टीमर में कॉर्न को डाल देता हूँ। कॉर्न का क्या प्राइस है ये सब कुछ आपको बताऊंगा, बट सबसे पहले मैं कॉर्न को स्टीमर में डालता हूँ। ये स्टीमर है मेरा, सिंपली जो अमेजोन से मैंने मंगवाया है। इसको करा मैंने ऑन, स्टीमर का ये वाला पार्ट मैंने रखा है इसमें, और यहाँ पर मैं डालूंगा इसमें वाटर। सो ये एक लीटर पानी है, मैं थोड़ा कम डालता हूँ क्योंकि मेरे को जल्दी से आपको करके दिखाना है। अब इसको मैंने लगा दिया यहाँ पर, ठीक है, फ्रंट में कस्टमर के सामने, और इसको मैंने इसके ऊपर लगा दिया, और ये काफ़ी हैवी लिड है इसकी। और ये आ गया एक किलो का sweet corn का पैकेट। अब देखो, जब मेरे को नॉर्मली sweet corn बनाने होते हैं तो मैं यहाँ से जो सुपरमार्केट होते हैं उनसे ले लेता हूँ, और अगर मैं उनकी बात करूँ तो वहाँ पर सुपरमार्केट में वो अच्छा खासा कॉस्ट करता है मेरे को। और जिनको नहीं पता वो भी मेरे भाई बेचारे कहीं से भी ले लेते होंगे sweet corn का पैकेट। ये एक किलो का पैकेट है, जब मैं इसका प्राइस आपको बताऊंगा ना मंडी से मेरे को कितने का पड़ा, तब आप हैरान हो जाएंगे। तो ये बिल्कुल फ्रोजन स्टेज में है, मैं इसको यहाँ पर डाल देता हूँ इस तरीके से। ये मैंने डाल दिया।
अब इसको कर देता हूं मैं लिड को बंद। अब हमारा ये काम हो चुका है, ये स्टीमर चलने दो। एक चीज़ बता दूं, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि भैया ये कच्चे होते हैं, इनको पूरा फ्रोजन वो मतलब गलाना पड़ता है या नहीं, तो ये हाफ कुक रहते हैं और ये मतलब आप बस थोड़ी सी स्टीम करेंगे ना ये रेडी हो जाएंगे। आप अगर चाहो तो स्टीमर नहीं लेना चाह नहीं लेना चाहते हो आप सीधा इसको बॉइलिंग वाटर में भी डालो, बॉईल करके भी आप यूज़ कर सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब इसको करता हूँ मैं साइड, इसको भी। अब हमें मेन चीज़ जो है वो हमें, मैं नैपकिन एक ले लेता हूँ, क्योंकि मुझे ना काउंटर हो गंदा या वर्किंग स्पेस गंदा हो ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो ये बेकार की चीज़ें हटा दो। और मैं आपको भी हमेशा कहता हूँ जब भी आप food business में हो तो एक चीज़ खुद भी और अपने जो वर्कर्स हैं उनको भी समझाओ, क्लीन एज you go, मतलब जब आपके पास टाइम है सफाई लग कर दो ताकि आपको भीड़ के टाइम पे परेशान ना होना पड़े। अब ये जो चीज़ मैंने कांच की कटोरी में रखी है ये आपको बिन मैरीज में रखनी है, स्टील की बिन मैरीज आती हैं, आप काउंटर कट करवा के उनके लिए जगह बनवा सकते हो। तो ये प्लेन रहेगा, फ्लैट रहेगा, कुछ भी आपको ऊपर नहीं दिखेगा। यहाँ पे आपके sweet corn हो रहे हैं, है ना। और अब आपको साथ में चाहिए ये कुछ मसाले, कुछ भी नहीं करना है। sweet corn बनने के बाद आपको बस कड़छी से इस बॉक्स में मैं डालूंगा, मसाले डालूंगा, मिक्स करूंगा और इस डिस्पोजेबल ग्लास में डालूंगा और उसके बाद आपको पूरे का वेट करके दिखाऊंगा और सारी प्राइसिंग बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पर कॉर्न हमारे रेडी हो चुके हैं, मात्र आठ मिनट में प्रॉपरली ये खाने लायक हो चुके हैं। तो मैं आपको एडवाइस करूंगा और ये ये मैं बार बार आपसे बोल रहा हूं कि आपको फ्रोजन कॉर्न ही यूज करने हैं, क्योंकि ये आठ से दस मिनट में रेडी हो जाते हैं। आपको बस फटाफट मेकिंग करनी है और आप कस्टमर को सर्व कर सकते हैं। सो मार्केट से वो जो कच्चे वाले मक्की के दाने आते हैं वो मत लेना, क्योंकि बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। आपको फ्रोजन पैकेट बल्क में लेकर आ जाओ, अपने डीप फ्रीजर में रख दो या फ्रीजर में रख दो, आपका काम चलता रहेगा। अब ये एक बिजनेस ऐसा है जिसमें कुछ भी आपको डेली लाने की जरूरत नहीं है। ये लेमन अगर आप चाहो तो ये यूज़ करो, अगर आप दूसरा लेमन भी यूज़ करते हो तब भी कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा मैं थोड़ा सा गैस कम कर देता हूं क्योंकि ये हो चुके हैं ऑलरेडी। अब कम आंच पे हल्की सी जैसे एक दीपक जलता है उतनी आंच छोड़ दो और आपका सब कुछ सेटअप डन है। और मैं जैसे कि आपको बता रहा था, ये एक ऐसा बिजनेस जिसमें आपको डेली मार्केट जाने की जरूरत नहीं है। फ्रोजन कॉर्न आपके फ्रिज में पड़े हुए हैं, लेमन की बोतल आपके पास है, नहीं भी है तो नींबू भी अगर आप एक बार ले आते हैं हफ्ते भर का आराम हो जाएगा। धनिया आपको गत्ते के बॉक्स में, गत्ते का कोई भी पैकेट हो उसमें, या फिर किसी भी प्लास्टिक के बॉक्स में, जो कि मैं आपको वीडियो के साइड में दिखा रहा हूं, इस तरीके के किसी भी प्लास्टिक के बॉक्स में अगर आप धनिया को रखते हो तो पंद्रह दिन भी आपका धनिया सही रहेगा। बहुत सारे लोग बोलेंगे ग्लास में पानी डाल के रख लो, ऐसे रख लो, वैसे रख लो, मत रखना। कमर्शियली बात करूं तो कोई भी जैसे एडिडास का, पूमा के जो बैग आते हैं ना जिसमें हम कपड़े लेते हैं, कैरी बैग जो होते हैं, उसमें डाल के भी आप रख सकते हो फ्रिज में, या फिर प्लास्टिक का कोई भी बॉक्स हो उसमें अंदर बंद करके ढक्कन लगा के आप फ्रिज में रखो, पंद्रह दिन तक चल जाएगा। इसके अलावा आपको इस तरीके के कुछ डिस्पोजेबल कप चाहिए होंगे, जो कि आप जो आपको बेस्ट हो, आपकी लोकेशन में जो इजीली अवेलेबल हो वो आप ले सकते हैं। सो आपको डेली मार्केट नहीं जाना है।
मंडी से आप प्याज की बोरी खरीद सकते हो, आपका डेली का काम है, बोरी आपकी निकल जाएगी, सस्ता पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा अब मैं करता हूं इसको ओपन और आपको बनाकर दिखाता हूं। देखो ये कॉर्न हमारे हो गए हैं रेडी। अब देखते जाना करना क्या है। मैंने सिर्फ इस कॉर्न को मैं आपको सिंपली बताता हूं, ये रेडी है। अब कस्टमर आया, कस्टमर ने मेरे को ऑर्डर दिया कि भैया एक प्लेन sweet corn दे दो। अब देखो ये जो ये जो कड़छी मैंने ली है ना, ये तीन कड़छी निकालने पे 100 ग्राम हो जाता है, मतलब 85 टू 90 ग्राम के आसपास रहता है। अब मैं क्या करूंगा, ये कॉर्न बनाने के लिए सबसे पहले वन, टू और ये थ्री, ये तीन मैंने ले लिए। एक कस्टमर खड़ा है, इसको मैंने लेकर इसको ढक्कन को वापस से बंद कर दिया ताकि टेम्परेचर लूज ना हो। अगर कस्टमर बोलता है कि भैया मेरे को प्लेन सॉल्टेड चाहिए, तो आप इसमें बस सॉल्ट डालोगे। ये मैंने सॉल्ट डाल दिया, रॉक सॉल्ट, ये मैंने वाइट सॉल्ट डाला, और इसके अलावा मैं डालूंगा यहां पर ये थोड़ा सा लेमन जूस, बस इतना सा, करीब करीब पांच एम एल से भी कम मैंने डाला है, और ये इतने में ही पूरा लेमन का फ्लेवर आ जाएगा। और थोड़ी सी मैं डालूंगा यहां पर कश्मीरी लाल मिर्च, जो कि कलर और फ्लेवर दोनों को एनहेंस कर देगी। इसके अलावा हल्का सा काले मिर्च का पाउडर। अब ये सिर्फ प्लेन है, इसमें कोई भी वेजी कुछ भी हम एक्स्ट्रा यूज नहीं कर रहे हैं, बस। और कॉर्न का अपना जो टेस्ट होता है वो टेस्ट इसमें आना है, बस। इसको हमने ये यूं करा और आप यहां पर देख लो ये हमारा बनकर रेडी हो चुका है। ये प्लेन सॉल्टेड आप इसको कह सकते हैं। अब आपको सिर्फ और सिर्फ इसको मैं इस ट्रांसपेरेंट ग्लास में दिखा रहा हूं डाल के, ताकि आप इसके कलर को और इसके फ्लेवर को समझ पाएं। बस इस तरीके से आपने यहां पर इसमें डाल दिया और ये आपका कॉर्न रेडी है। अब इसको मैं टेम्परेचर पे इस पे बेस वो करके दिखाता हूं, इसका वेट करके। सो, इसको करेंगे हम साइड। मैंने आपको जैसे बताया था तीन कड़छी मैंने लिए तो तीन कड़छी में 100 ग्राम के आसपास हो जाता है। अब इसको मैंने करा ऑन, यहां पर आ जाओ पास में एक बार। तो ये छोटी सी वेट मशीन है, ये मैंने बना के रेडी कर दिया। इसको मैं इसके ऊपर रखूंगा। सो यहां पर आप देखो 98 ग्राम। सो ये चीजें होती हैं ताकि आपको ना इजीली पता चल जाए और आसानी से आप एक ही बार में चेक कर लो। तो ये 98 ग्राम सिर्फ एक बार मेरे को पता था तीन। अब मैं बार बार तो कब से तोल नहीं सकता, नाप नहीं सकता कस्टमर के सामने, ऐसा भी नहीं कर सकता पहले प्लास्टिक में निकालूं फिर उसमें डालूं फिर बनाऊं, नहीं। तो मैंने क्या करा, सीधा तीन कड़छी इसमें निकाला, फटाफट फ्लेवर डाला और सर्व कर दिया। अब इसी को करते हैं हम चेंज, दूसरे फ्लेवर की तरफ चलते हैं जो कि है पेरी पेरी। ढक्कन खोला, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, कड़छी निकाली, बार बार तोलना नहीं है। वन कड़छी, टू कड़छी और ये आ गया आपका थ्री कड़छी, थोड़ा सा ज्यादा। अब ढक्कन को कर दूंगा मैं वापस से बंद, कड़छी रखूंगा यहां पे। हम बनाने जा रहे हैं पेरी पेरी। तो यहां पर सबसे सिंपल फ्लेवर, सबसे इजी फ्लेवर, पेरी पेरी मसाले को कट करूंगा और इसमें कर दूंगा ऐड। पास में आके एक बार देख लो आप। तो ये एक पैकेट तीन बार आप तीन बार बना सकते हो, लेकिन मैं फिर भी थोड़ा सा ज़्यादा डाल रहा हूँ। ये पेरी पेरी मसाला इसमें मिक्स करा मैंने, और ये थोड़ा सा और, और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। इसको करूंगा साइड में, हल्के से काले मिर्च को थोड़ा सा डाल दूंगा क्योंकि काले मिर्च का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और साथ में डालूंगा मैं थोड़ा सा ये लेमन, और अगर आप चाहो तो फ्रेश लेमन भी डाल सकते हो। तो ये मैंने थोड़ा सा लेमन जूस इस पे गिरा दिया। अब मैं करूंगा इसको मिक्स मिक्स मिक्स, और ये आपका मस्त पेरी पेरी फ्लेवर डन हो चुका है। अब डालूंगा मैं इसमें, तो ये आपके काम को सिंपल करने के लिए मैंने बनाया है। ये 105 हो गया, आप थोड़ा सा कम भी रखोगे तो भी चलेगा। ये हो गया 99 ग्राम, एक बार पास में आके दिखा दो। सो ये आ गया आपका 99 ग्राम के आसपास, 100 ग्राम। ये पूरा पूरा सेट बैठ रहा है आपका काम, ठीक है। अब इसको करता हूं साइड में। अब ये आपके दो फ्लेवर मैंने सिंपल तरीके से बना के दिखा दिया आपको। अब आता है तीसरा और सबसे ज्यादा बिकने वाला फ्लेवर, जो कि वेजिटेबल sweet corn होता है, जिसमें थोड़े से वेजीज आप डालोगे। अब क्या करना है, सिंपली आपने ये उठाना है, यहां पर आप कॉर्न डालोगे, एक दो, और इसमें थोड़ा सा आधा डाल रहा हूं क्योंकि इसमें वेजीज जाने वाली हैं, थोड़ा सा कम करके डालूंगा मैं। तो ये हो गया डन हमारा। सिंपली अब यहां पर हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें डालेंगे प्याज, ये सबसे ज्यादा बिकता है, ठीक है। स्पून ऑफ टोमेटोज, अगर कोई हरी मिर्ची बोलता है कि भैया मिर्ची भी डाल देना तो मिर्ची आप डाल सकते हो। और थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें हरा धनिया, ये हरा धनिया भी आ गया, थोड़ी सी ग्रीन चिली, और इसके बाद हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा लेमन। इसके अलावा इसमें जाएगी कश्मीरी लाल मिर्च, इसके अलावा इसमें जाएगा ब्लैक पेपर, जो कि बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। ये जो मैं चीजें आपको बोल रहा हूं ना, सिर्फ आप इतनी डाल लेना। और यहां काला नमक, सिर्फ इतना सा। और इसको करेंगे हम, आप चाहो तो ये जैसे मैंने लिड वाला ले रखा है तो आप ये लिड वाला भी ले सकते हो, ये ऐसे, और ये किया मैंने और ये पूरा फ्लेवर इसमें आ चुका है। ढक्कन खोलूंगा और ये वाला भी आपका डन हो चुका है, जो कि है वेजिटेबल sweet corn. अब इसमें चाहो तो आप जो वेजिटेबल्स हैं वो थोड़ी सी ज़्यादा डाल सकते हो, और इसका थोड़ा सा सौ से ऊपर होगा, ये 112 ग्राम का ये आपका वेजिटेबल कॉर्न भी रेडी हो चुका है। अब मेन बात आती है भैया मेकिंग का कॉस्ट क्या पड़ रहा है हमें। सो इसको करता हूं मैं बंद। अब यहां पर मैं आपको बताता हूं मेकिंग के बारे में, जो कि मैंने ऑलरेडी कैलकुलेट करके सब रखी हुई है। आप बस आराम से सुनते जाइएगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो एक जो प्लेन सॉल्टेड वाला कॉर्न है, इसमें 100 ग्राम के आसपास का आपका कॉर्न गया है, जो कि आप मोस्टली 90 ग्राम के आसपास भी सर्व करेंगे। इससे छोटे कप भी आते हैं, कहीं कहीं पर छोटे कप भी तीस रुपए चालीस रुपए के बेचे जाते हैं। सो मैं यहां पर आपको कह रहा हूं कि आपने प्लेन सॉल्टेड बनाया, इसका जो सेलिंग प्राइस है आपका वो थर्टी रुपीज है। अच्छा ग्लास है, बड़ा ग्लास है। इसके अलावा इस तरीके का कप आता है जो कि थोड़ा सा पकड़ने में स्ट्रांग है, हैवी है, इसमें गर्म भी नहीं लगता है, तो आप इसमें भी डाल सकते हो। दोनों का साइज सेम है, बट ये पकड़ने में अच्छा लगेगा, इसमें गर्म नहीं लगेगा आपके कस्टमर को। तो बस फर्क इतना है, ये आपका शायद 70 टू 80 पैसे के आसपास पड़ेगा और ये आपका थोड़ा और सस्ता पड़ेगा, 40 पैसे के आसपास का ग्लास पड़ेगा। इससे भी सस्ता पड़ेगा, वो डिपेंड करता है आपका कैसा होलसेल मार्केट है, कहां से आप खरीद रहे हो। फिलहाल <clears throat> मैं सारी कैलकुलेशन कर चुका हूं, मैं सिंपली आपको बता रहा हूं। एक प्लेन सॉल्टेड वाला जो ये कॉर्न है उसमें उसको बनाने में जो कि हमने मेन जो बेस इंग्रेडिएंट है वो ये है sweet corn, जो कि एक किलो का पैकेट है। यहां पर आप देख सकते हो एक केजी का पैकेट है और ये एक केजी का sweet corn का जो पैकेट है वो आया है अस्सी रुपए का। अब एक चीज समझो, अगर आप बर्गर का बिजनेस करने जाते हो तो बर्गर का बन और बर्गर की टिक्की ये बेस इंग्रेडिएंट है, ये मेन इंग्रेडिएंट है, ये मेन प्रोडक्ट है आपके बर्गर के। सो ये सस्ते आपको मिलने चाहिए। अगर आप ये सही प्राइस पे खरीद लेते हो आपका बर्गर कम का कम दाम में बनेगा। अगर आपने ये कम खरीदा, ये आपने दोनों चीजें महंगी खरीद ली, फिर आप प्याज टमाटर मेयोनीज सस्ती भी खरीद लोगे फिर भी आपका बर्गर महंगा बन के तैयार होगा। तो अगर मैं बात करूं sweet corn की, तो यहां पर मेन चीज है sweet corn. अगर आपने sweet corn सस्ते खरीदे तो ये बन के भी सस्ते में तैयार होंगे। तो ये अस्सी रुपए का पैकेट है, एक किलो का सौ ग्राम आप दे रहे हो एक में, तो आपका आठ रुपए का तो sweet corn हो गया। सिंपल समझो, इसमें आठ रुपए का sweet corn है आपका। इसके बाद आपकी इस इसको बनाने में बहुत थोड़ी सी मेहनत लग रही है, आपको लेबर की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये सिंपल तरीका है, मैंने आपको बना के दिखा दिया है, तो इसके लिए आपको लेबर नहीं चाहिए। बट फिर भी आपकी गैस लगी है और आपके आ, बाकी चीजें, लेमन जूस गया है और salt and red chilli powder गया है। उसका हम छोटा मोटा अगर खर्चा मान लें तो दो रुपए के आसपास है इस इस छोटे से कप में। तो आठ प्लस टेन मतलब आठ प्लस दो हो गया आपका दस रुपए। दस रुपए इसको बनाने में लग रहे हैं और तीस रुपए में आप इसको बेच रहे हैं। चलो लेट से आपने बीस रुपए का बेचा। बहुत सारे लोग कहते हैं कि भैया मेरे शहर में लोग ज्यादा पैसा खर्च नहीं करना चाहते, सो आपने लेट से बीस का बेचा, दस रुपए का बनाया, दस का बेचा। कौन सा ऐसा प्रॉफिट है जो डबल, ऐसा कौन सा बिजनेस है जो डबल प्रॉफिट दे रहा है? मानता हूं छोटा बिजनेस है, कम से भी तो शुरू हो रहा है ना, और डबल प्रॉफिट आपको दे रहा है। दस का बना के आप बीस में बेच रहे हो। इसके अलावा अगर इसको थोड़ा सा साइड करता हूं तो ये जो पेरी पेरी है सौ ग्राम, ये पेरी पेरी आपका बन के तैयार हो रहा है ग्यारह रुपए में। आठ रुपए का आपका कॉर्न हो गया, और ये पाँच रुपए का पेरी पेरी का पैकेट है, आपने ढाई रुपए का इसमें डाल दिया, ढाई रुपए का मान लो दो दो बनाने में आप यूज कर रहे हो एक पैकेट, सो ढाई रुपए का आपका पेरी पेरी मसाला हो गया। इसके अलावा आप छोटी मोटी चीजें अगर डालना चाहते हो डाल सकते हो, नमक नमक और लेमन जूस आप डालोगे तो वो आपका पचास पैसे का हो जाएगा, तो मतलब एक रुपए का मान लो, तो ये ग्यारह साढ़े ग्यारह रुपए में आपका ये पेरी पेरी वाला बन के तैयार होगा, जिसको आप तीस रुपए का बेच सकते हो। लेट से आपने और थोड़ा सा एक्सपेंसिव, आपने फ्रेश लेमन यूज करा, आपने आ, काली मिर्च का पाउडर भी यूज करा, आपने चिली कश्मीरी लाल मिर्च भी यूज करा, तब भी इसकी कॉस्ट साढ़े बारह तेरह रुपए से ऊपर नहीं जाने वाली। समझ गए आप? इसको आप तीस रुपए का बेचोगे। ये इसको भी हम साइड करते हैं। अब अगर हम मैं बात करूं, ये जो मेरा सबसे फेवरेट है, और आपने अगर ये नहीं खाया ना ऐसा वेजिटेबल sweet corn, तो इसको एक बार बनाकर घर पे ट्राई करना। ये आपका ये भी तेरह रुपए के आसपास बनके तैयार हो रहा है सब कुछ। आठ रुपए का sweet corn है, बाकी सारी चीजें ऊपर की मैंने लगा दी, तो तेरह रुपए के आसपास ये बनकर तैयार होगा, जिसको कि आप तीस रुपए चालीस रुपए का आराम से बेच सकते हो। डिपेंड करता है आप बेच कहाँ रहे हो, कौन से आपके टारगेटेड कस्टमर हैं। यही चीज़ आप अगर मॉल में खरीदोगे तो साठ रुपए से कम में कहीं नहीं मिलती है, इससे छोटा कप होता है वो भी, और क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा बेटर नहीं होती। सो ये साठ का भी बिकता है, है ना। तो डिपेंड करता है कौन से मार्केट में आप बेच रहे हो चीज़, तो वो आप देख लो कि आपके एरिया में कितने का बिकेगा। बट मैंने आपको एक आइडियल आइडिया दे दिया है कितने का बनकर तैयार हो रहा है, कितने का बिक रहा है। एक चीज़ बता दूं, ये मैं लाया था जलंधर की मकसूदा मंडी से, आइडेंटिफाई करके इसलिए बता रहा हूं, क्लैरिफाई करके इसलिए बता रहा हूं ताकि अगर आप भी जलंधर के आसपास के हैं ना, तो मंडी जाके मकसूदा मंडी से ये खरीद सकते हो, है ना। साठ रुपए किलो के आसपास धनिया मिल रहा है, जो बाहर मार्केट में साढ़े तीन सौ चार सौ रुपए किलो चल रहा है, तो वो साठ रुपए का मिल रहा है। सो मैं थोड़ा सा रिसर्च करके थोड़ी सब्जियां भी खरीदी, थोड़ा मार्केट घूमा, और वहां पे मैं एक्चुअल में तो sweet corn लेने गया था, तो वहां पे सब कुछ घूमने के बाद मेरे को सारी चीजें पता चल गई। हरे मटर आते हैं, वो मैंने एक सौ बीस रुपए का एक केजी का पैकेट खरीदा। सो ये सारी चीजें मैं आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए। अब ये जो sweet corn है ना, इससे छोटा पैकेट मैंने आधे किलो का, मैं नाम नहीं लेना चाहता ब्रांड का, एक सुपरमार्केट है, बहुत बड़ा सुपरमार्केट है, वहां से बहुत लोग परचेजिंग करते हैं, वहां से खरीदा था। सो वो एक मेरे को साढ़े पाँच सौ, मतलब पाँच सौ ग्राम का पैकेट ही आई थिंक एक सौ दस, एक सौ, एक सौ पाँच, एक सौ आठ रुपये ऐसे कुछ पड़ा था। वो मेरे पास, मैं बिल ढूंढ रहा था, वो मिला नहीं, काफ़ी टाइम पहले की बात है, मतलब काफ़ी टाइम नहीं, कुछ दिन पहले की बात है। सो, इसलिए बोल रहा हूँ कि वहाँ पे आधे किलो का पैकेट इससे महंगे दाम में मिल रहा है, और वही मकसूदा मंडी में, बड़ी मंडी में अगर आप जाते हो तो अस्सी रुपए का पैकेट एक केजी का मिल रहा है। तो आप एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना आप कौन सी सिटी से हैं और आपकी सिटी में मंडी से sweet corn किस रेट में आपको मिल रहा है, ताकि उससे लोगों को भी फायदा हो सके और मैं भी समझ पाऊं कि यार कौन सी सिटी में कितना महंगा चल रहा है sweet corn. सो ये आइडली इतना छोटा सा बिजनेस है, एक छोटे से सेटअप के साथ आप शुरू कर सकते हैं। एक चीज मैं आपको बता दूं, अगर आप अपने प्रॉफिट को और ज्यादा बढ़ाना चाहते हैं और आप किसी ऐसे सिटी से हैं जहां पर आप बीस तीस रुपये से ज़्यादा sweet corn नहीं महंगे बेच सकते। सो फिर आप क्या कर सकते हो, फिर आप ज़रूरी नहीं है कि फ्रोज़न कॉर्न ही यूज़ करो, फिर आप जो मक्की के दाने होते हैं सिंपल, वो आपको किराने की दुकान से भी मिल जाएंगे या फिर आपको चक्की से मिल जाएंगे। सत्ताईस से तीस रुपये केजी के आसपास का रेट होगा। उसको फिर आपको बॉईल करना पड़ेगा। आप उसको कुकर में या बड़े पतीले में बॉईल कर सकते हैं। अगर आप उसको कुकर में बॉईल करते हैं तो ढाई से तीन सीटी के आसपास आपको उसको बॉईल करना पड़ेगा, लेकिन वहां पर आपकी थोड़ी गैस भी खर्च होगी। सो मान लो लेट से अट्ठाईस से तीस रुपये, हम तीस रुपये केजी के हिसाब से भी पकड़ते हैं और पाँच रुपये से दस रुपये के आसपास की आपकी गैस हो जाएगी, तो चालीस रुपये के आसपास। वैसे तो एक केजी को बॉईल करने में दस रुपये की गैस नहीं फूक रही, आप सीधा पाँच किलो या छः किलो या जितनी दिन की यूसेज है उतना आप बॉईल कर लेंगे, तो वो आप आराम से पंद्रह बीस रुपए की गैस भी उसमें आपकी लग जाएगी। बट चलो फिर भी हमने मान लिया, तो आपके जो अस्सी रुपये किलो के हिसाब से आपको फ्रोजन sweet corn मिल रहा है, उसके आधे दाम में आपका नॉर्मल sweet corn आप तैयार कर सकते हैं बॉईल करने के बाद। लेकिन आपका ये जो बॉईल करने का प्रोसेस है, आपका एक काम बढ़ जाएगा। सो आपको डिसाइड करना है कि आपको कैसे शुरू करना है। आप डायरेक्ट फ्रोजन से शुरू करेंगे या फिर आप चक्की से मक्की के दाने खरीद कर उनको बॉईल करने के बाद शुरू करेंगे। सो, ये सारा प्रोसेस आपने देख लिया। यहाँ पर अगर मैं लाइसेंस की बात करूँ तो आपको सिर्फ एफ एस एस ए आई लेना होता है, that is food safety standards authority of India का लाइसेंस, जो कि हर food business के लिए लेना पड़ता है। साथ ही में आप जहां पर लगा रहे हैं वहां की म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन से एक बार परमिशन ले लो, एक बार स्लिप कटती है वो स्लिप कटवा लो अगर वो कट सकती है तो। इसके अलावा मैंने आपको बता दिया स्टीमर का प्राइस है पाँच सौ रुपये, पच्चीस सौ का ये है तीन तीन हज़ार रुपये। इसके अलावा अस्सी रुपये का sweet corn है, बहुत कोई बड़ी बात नहीं है। और छोटा सा आप टेबल ले लोगे ना हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ रुपये का, तो पाँच हज़ार के अंदर भी आप इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। पाँच हज़ार रुपये मैं समझता हूँ कि अगर आप थोड़ी सी मेहनत करके जोड़ोगे ना पैसा, तो पाँच हज़ार रुपये आप जोड़ सकते हो। एक टेबल लेके एक छोटे से सेटअप के साथ शुरू करो, आप सीखोगे बहुत कुछ। तो दोस्तों इस वीडियो को बनाने में मैंने बहुत मेहनत करी है और मैं ऐसा नहीं कि कोई भी बातें हवा में करता हूँ, सब कुछ पेपर पे लिखता हूँ ताकि मैं कुछ ना भूलूं। और मैं आपको खुद भी कहता हूं कि जब आप कोई भी बिजनेस स्टार्ट करने की बात करते हैं या कुछ भी कोई भी बिजनेस स्टार्ट करने के बारे में सोचते हैं, सो एक कॉपी और पेन ले आओ सुंदर सी और लिखना शुरू करो। जो भी चीज़ याद आ रही है, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, लिखते जाओ। तो मैं बिजनेस की वीडियो पे काम करने के लिए बहुत रिसर्च करता हूँ, बहुत मेहनत करता हूँ और साथ के साथ जिन भी लोगों से मिलता हूँ उनसे क्या बात करके आया हूँ वो लिखता रहता हूँ। अब किसी से बात कर रहा हूँ उस टाइम तो नहीं लिख सकता, हाँ भैया बताइए क्या पॉइंट है, ये कॉर्न कितने का पड़ेगा, नहीं, सारी चीज़ें समझ लो। हम इतने शार्प हैं कि हम आने के बाद उनको लिख सकते हैं। लेकिन अगर मैं आपसे आज की हुई बात दस साल बाद पूछूंगा तो शायद वो आपको याद नहीं होगी, लेकिन अगर आपके पास वो ऑन पेपर है तो वो आपके याद रहेगी। तो ये सिंपल सी चीज़ मैंने ये भी खरीदा आपके आप लोगों को दिखाने के लिए स्टीमर, और आप लोगों के बहुत कॉमेंट आए थे कि भाई सर बनाकर दिखाओ, बनाकर दिखाओ। ये तीन फ्लेवर मैंने आपको दिखा दिए बना के। इसके अलावा आप अनगिनत फ्लेवर्स बना सकते हो। इसके अलावा आप क्रिस्पी sweet corn भी बना सकते हो, जिसके लिए अरारोट या फिर मैदे को आप मिक्स करके इस पर आप छिड़क सकते हो और उसके बाद फ्राई कर सकते हो। फिर मसाले उसमें डालने के बाद यही सेम रेड चिली पाउडर और आपका काले मिर्च का पाउडर, इसके अलावा लेमन जूस, और आपका क्रिस्पी कॉर्न भी बन जाएगा। ये भी बहुत ज़्यादा सेल होता है। सो एक बार के लिए आप शायद लाइक मत करो, सब्सक्राइब मत करो, एक छोटा सा काम जरूर करना, अपने एरिया की आसपास की मंडी में जाके sweet corn खरीद के लाना। और स्टीमर नहीं है आपके पास, कोई दिक्कत नहीं है, उबलते पानी में इनको डालना और उसके बाद पानी से निकाल के कॉर्न्स को बनाकर देखना, देखना ये तीनों फ्लेवर बनाकर और ट्राई करके, फिर आपको पता चल जाएगा कि सच में ये है मज़ेदार या नहीं। और ये मेरा फेवरेट फ्लेवर है तो इसको मैं ना खाऊं ये हो नहीं सकता। इसके अलावा दोस्तों एक चीज़ आपको बता दूं, अगर आप दिन के ये 100 कप भी बेच देते हो ना, तो ऑन एन एवरेज अगर मैं आपकी बात करूं तो जो आपका प्लेन सॉल्टेड है उसमें आप 10 रुपये बचाओगे अगर आप 20 का बेचते हो तो। अगर आप 30 का ही स्टार्टिंग प्राइस रखते हो सो आप उसमें 20 रुपये बचाओगे। और जो ये वाला है ये 13 का बन रहा है, इसको आप 30 का बेचोगे तो इसमें आप साढ़े सत्रह, सत्रह रुपये के आसपास बचाओगे। सो अगर मैं बात करूं तो एवरेज हम 15 रुपये मान के चलते हैं, किसी में आप 20 बचाओगे, किसी में आप 17 बचाओगे। बट अगर हम बात करें चलो इससे कम बचा रहे हो आप, तो आपके लेट से 15 रुपये पर कप पे बच रहे हैं, तो 100 कप बेचने में आप 1500 रुपये कमा लोगे। ये बचत बता रहा हूं, बिक्री तो बहुत ज्यादा, क्योंकि ये सारे खर्चे निकालने के बाद 1500 रुपये आपको बच जाएंगे एक दिन में। और वहीं अगर आप 200 कप बेच देते हो ना ये ऐसे वाले, तो आप 3000 रुपये कमा लोगे दिन के। दिन के 3000 रुपये अगर आप कमाते हो तो महीने के 90,000 रुपये होते हैं। और मेहनत ज़रूर करनी पड़ेगी, थोड़ा सा लंबा समय आपको रहना पड़ेगा अपने छोटे से स्टॉल पे, छोटे से आप cart पे या जो भी जैसे भी आप खोलते हो, और मेहनत करके अगर आप 200 कप बेच लेते हो तो आप अच्छा पैसा, बहुत अच्छा पैसा बना सकते हो। धीरे धीरे आपका काम बढ़ता जाएगा। अब ये मेकिंग वीडियो आपने देख लिया, इसके बाद मैं एक नेक्स्ट मेकिंग वीडियो लेकर आऊंगा जो बहुत अच्छी है, मेरी फेवरेट है और सीजन आ गया है। सीजन के टाइम पे मैं आपको वो मेकिंग करके कॉस्टिंग के साथ में दिखाने वाला हूं। सो चैनल पे रहना, ये जो मेकिंग की सीरीज में लेकर आ रहा हूं इसको देखते रहना ताकि आप सीखते रहें, और जो सीखते हैं वो कभी हारते नहीं हैं, वो आगे बढ़ते हैं। सो ये आगे बढ़ने की चाहत अपने अंदर कायम रखना, और मैं आपकी हेल्प जितनी कर सकता हूं उतनी करने की कोशिश करूंगा। सिर्फ आपको क्या करना है, जो भी मैं बताता हूं उस पर काम करना शुरू करो और मेहनत करो। और इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं, मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।